नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे UPSC द्वारा निकाली गई एक स्पेशल RECRUITMENT की। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और दोस्तों, स्वतंत्रता दिवस की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, ये जो वैकेंसी है, ये पद है, इसका नाम डिप्टी डायरेक्टर और विभाग का नाम है ESIC, यानी कि एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन, जो कि काम करता है ministry of labour and employment के अंतर्गत। वैकेंसी है दोस्तों एक सौ इक्यावन, एससी कैटेगरी की तेईस है, एसटी में नौ है, ओबीसी की अड़तीस, ईडब्ल्यूएस पंद्रह, अनरिजर्व कैटेगरी सिक्सटी सिक्स और दिव्यांग भाइयों के लिए है यहाँ पर चार वैकेंसी। तो दोस्तों, क्या है इसमें स्पेशल? दोस्तों, चौवन सौ ग्रेड पे की जब भी कोई भर्ती निकलती है, चाहे फिर वो I S, P C S की बात करें, उनमें सब में डिस्क्रिप्टिव परीक्षा जरूर होती है, मगर इस परीक्षा के अंदर ऑब्जेक्टिव टाइप आपकी लिखित परीक्षा होगी और उसके बाद एक इंटरव्यू होगा और डायरेक्ट आप चौवन सौ ग्रेड पे की नौकरी पाएंगे लेवल टेन सेवन पे कमीशन के अनुसार। अब बात करते हैं कि इसके अंदर क्वालिफिकेशन क्या है। दोस्तों, इसके अंदर मांगा गया है ग्रेजुएशन, यानी कि आपके पास किसी भी स्ट्रीम में ग्रेजुएशन होना चाहिए। मगर जो सेकंड पॉइंट है, बी पॉइंट है एक्सपीरियंस वाला, उसी की वजह से इसके अंदर फॉर्म कम पड़ेंगे। अब मैं बताता हूँ कि क्या एक्सपीरियंस मांगा गया है। एक्सपीरियंस मांगा गया है इसमें तीन साल का, या तो एडमिनिस्ट्रेशन में हो, या अकाउंट्स में हो, मार्केटिंग में हो, या फिर पब्लिक अंडरटेकिंग नहीं, पब्लिक रिलेशन, इंश्योरेंस और revenue tax related matter in government और पब्लिक सेक्टर या फिर ऑटोनॉमस बॉडी। तो दोस्तों, इसमें कौन-कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं? हमारे चैनल पर ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि ऑलरेडी किसी ना किसी गवर्नमेंट सर्विस में होंगे और जिनकी तीन साल से ऊपर सर्विस हो चुकी होगी। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं, यदि आप रेवेन्यू लेखपाल हैं लास्ट तीन साल से तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। भले ही दो हज़ार ग्रेड पे की नौकरी है रेवेन्यू लेखपाल की, मगर आप चौवन सौ ग्रेड पे के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर साफ-साफ बता रखा है कि यदि आपके पास रेवेन्यू में एक्सपीरियंस है तो आप भर सकते हैं। इसके अलावा tax related matter, tax related matter में यदि आप में से कोई इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में या फिर यूपी गवर्नमेंट की अगर मैं बात करूं तो अगर राजस्व विभाग में, राजस्व विभाग में सिर्फ लेखपाल नहीं होता, और भी भर्ती होती हैं क्लरिकल लेवल पे, या फिर जो C G S T, S G S T जो मामला होता है जिसे स्टेट गवर्नमेंट ने पहले सेल टैक्स कहते थे, तो वहाँ पर अगर आपने काम किया है तीन साल, भले ही आपने जूनियर असिस्टेंट के पद पे काम किया हो, तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इंश्योरेंस रिलेटेड यदि आप एलआईसी या फिर किसी और इंश्योरेंस सेक्टर में अगर आपने काम किया है वो होना चाहिए, अंडरटेकिंग या गवर्नमेंट से रिलेटेड ही, या फिर ऑटोनोमस बॉडी हो, तब भी आप इसके अंदर कर सकते हैं। मार्केटिंग, बैंकों के अंदर भर्ती होती है मार्केटिंग इंस्पेक्टर की, तो इसमें भी जो है कई लोग जो होते हैं वो अप्लाई कर सकते हैं जो इस पद पे हों। या फिर पब्लिक रिलेशन, जहाँ पर पब्लिक डीलिंग है, पब्लिक रिलेशन से रिलेटेड है, या फिर अकाउंट्स का वर्क, यूपीपीसीएल या कई ऐसे डिपार्टमेंट हैं जहाँ पर अकाउंट से रिलेटेड भर्तियाँ होती हैं, वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। अब बात आती है एडमिनिस्ट्रेशन में। एडमिनिस्ट्रेशन में भी कई डिपार्टमेंट हो सकते हैं, वो आपको देखना पड़ेगा कि आपकी जो प्रोफाइल है जहाँ पर आप नौकरी करते हैं कि क्या वो जो जॉब प्रोफाइल है वो एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड है, तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। मगर हाँ, इसमें ध्यान रखना है दोस्तों, कई बार कुछ डिपार्टमेंट वहाँ पर एनओसी देने में प्रॉब्लम करते हैं, मगर ये नौकरी पूरी तरीके से तभी आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे या तभी आपको इंटरव्यू में बैठने दिया जाएगा जब आपका डिपार्टमेंट आपको एनओसी देगा, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इस बात का। अब हम आपको आगे बताते हैं कि परीक्षा का पैटर्न इसमें क्या होने वाला है। दोस्तों, इसकी जो लास्ट डेट है आवेदन की वो है 2 सितंबर, ठीक है, 2 सितंबर तक इसकी लास्ट डेट है। और कैटेगरी वाइज इसमें रिलैक्सेशन भी मिलेगा, S C, S T, O B C इनको जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अनुसार जो मिलता है वो एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा। प्रोविजन इसके अंदर 2 साल का होगा। परीक्षा जो है वो आपकी कंप्यूटर बेस्ड RECRUITMENT टेस्ट होगा इसमें, ठीक है, या फिर नॉर्मल होता है RECRUITMENT टेस्ट भी हो सकता है। तो शॉर्ट लिस्ट इंटरव्यू, इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट करने के लिए पद का नाम डिप्टी डायरेक्टर, ठीक है, वो ये डिसाइड करेगा कमीशन कि कब इसकी डेट होगी, अभी डेट नहीं बता रखी है। स्कीम जरूर बता रखी है कि परीक्षा का पैटर्न क्या होगा। अगर हम बात करें स्कीम की तो यहाँ पर 2 घंटे की आपकी परीक्षा होने वाली है, पार्ट ए और पार्ट बी। अच्छा दोस्तों, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आप में से ऐसे कितने लोग हैं जो कि गवर्नमेंट सर्विस में हैं और किस डिपार्टमेंट में हैं। तो यानी कि अगर आपको कन्फ्यूज़न हो तो मैं आपका क्लियर कर पाऊँ कि आप इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं या नहीं, या फिर आप सीधे मुझसे फ़ोन पर बात कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तरीका बताया गया है कि आप मुझसे फ़ोन पर कैसे बात कर सकते हैं। तो यदि कोई भी कन्फ्यूज़न हो तो आप मुझसे बात कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि इंग्लिश और जनरल एबिलिटी, तो अगर हम इंग्लिश के बारे में बात करें, 1/3 नेगेटिव मार्किंग होती है, वो इसमें है ही। पार्ट ए में understanding of English language, workman like use of word, मतलब जो जनरल बोलचाल में जो इस्तेमाल होते हैं इंग्लिश के वर्ड वो पता होना चाहिए, इंग्लिश लैंग्वेज पे आपकी अच्छी पकड़ होनी चाहिए। पार्ट बी में अगर हम बात करें तो principle of human resource management, principle of marketing management, account, finance, RTI, numerical और logical reasoning, fundamental of computer application, general science, public administration and development issue, freedom movement and Indian union और करंट अफेयर। ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपसे पूछी जाएंगी। वेटेज की अगर हम बात करें कि क्या वेटेज होने वाला है मार्क का, तो ये बाद में इन्फॉर्म किया जाएगा क्योंकि इंटरव्यू भी है और आपका परीक्षा भी होने वाली है, तो ये आयोग बाद में डिसाइड करेगा। जो एग्ज़ाम सेंटर हैं वो आप देख सकते हैं कहाँ कहाँ पर हैं, भोपाल, चेन्नई, दिल्ली और यूपी में देखें तो लखनऊ में है दोस्तों। तो ये ऑल इंडिया बनाए गए हैं सेंटर और आपको जानकारी देते हैं इसके अंदर। और दोस्तों यहाँ पर अंडरटेकिंग जो है वो देनी होगी आपको। अगर आप मान लीजिए कि दिव्यांग हैं और आपको इनमें से कोई डिसीज़ है तो आपको एक समय ज़्यादा दिया जाता है इसमें, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों कि मिनिमम आपको कितने नंबर लाने होंगे इस परीक्षा को पास करने के लिए। तो साफ-साफ बता रखा है कि अगर आप जनरल कैटेगरी या फिर ईडब्ल्यूएस से हैं तो 50 नंबर मिनिमम, ओबीसी को 45, एससी एसटी दिव्यांग को 40, ये मिनिमम नंबर लाने ही पड़ेंगे आपको, ठीक है दोस्तों। ये इंटरव्यू का है, out of total marks of interview being 100। फिर हम बात करते हैं इसकी फ़ीस कितनी है। तो फ़ीस के बारे में अगर हम बात करें तो 25 रुपये इसके अंदर फ़ीस है। एससी एसटी दिव्यांग और वुमेन कैटेगरी के लिए कोई फ़ीस इसमें नहीं है। तो ये मुझे लगता है कि ऐसे लोगों के लिए जो कि sarkari Naukri में हैं और जिनके 3 साल कंप्लीट हो गए हैं, उनके लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। आप डायरेक्ट 5400 ग्रेड पे पे लग सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं उन्हें भी एज में रिलैक्सेशन दिया जा रहा है। मान लीजिए आप जनरल कैटेगरी को बिलोंग करते हैं तो भी जो सेंट्रल गवर्नमेंट वाला जो एज रिलैक्सेशन होता है वो इसमें आपको दिया जाएगा। जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो सीधे आप मुझसे फ़ोन पर बात कीजिए। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।